नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi Channel में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो का अपडेट्स आपको मिलते रहें। Bhasha Vigyan के अंतर्गत आज हम अध्ययन करेंगे विभाषा, जिसे हम अंग्रेजी में dialect कहते हैं। वास्तव में Bhasha Vigyan के अंतर्गत तीन बातें बहुत ही महत्वपूर्ण होती हैं। एक तो बोली, जिसे हम सब dialect कहते हैं, दूसरा है विभाषा, जिसे हम dialect कहते हैं, और तीसरा है भाषा, जो स्टैंडर्ड लैंग्वेज होता है, जिसे हम लैंग्वेज कहते हैं या फिर भाषा कहते हैं। सबसे पहले हम बोली को समझ लेते हैं, तब हम इसको बेहतर ढंग से समझ पाएंगे। बोली से तात्पर्य है किसी छोटे से, किसी राज्य के अथवा किसी देश के छोटे से हिस्से में, छोटे से भूभाग में जो बोली जाती है उसे हम कहते हैं बोली। प्रायः बोली का कोई लिखित साहित्य अथवा व्याकरण नहीं होता है। मतलब बोली क्या है, एक छोटे से क्षेत्र में बोली जाती है, इसका कोई लिखित साहित्य अथवा व्याकरण नहीं होता है, इसका कोई मानक रूप नहीं होता है। लेकिन यही बोली जब किसी उप प्रांत में बोली जाती है या फिर किसी प्रांत में, किसी राज्य में बोली जाती है, बहुत बड़े भूभाग में, तो यह क्या बन जाती है, विभाषा बन जाती है। मतलब बोली से जो आगे की स्थिति होती है, बोली से जो आगे जो संपन्न हो जाती है, समृद्ध हो जाती है जब कोई बोली, उसका साहित्य हो जाता है, उसका व्याकरण हो जाता है, उसकी लिपि हो जाती है। लेकिन इसके बावजूद भी वह एक प्रांत में बोली जाती है, किसी राज्य में बोली जाती है, तब वह बन जाती है विभाषा। अर्थात बोली की अपेक्षा जो विभाषा है, जो dialect है, इसका क्षेत्र ज़्यादा व्यापक अथवा विस्तृत हो जाता है। और बाद में जब यही विभाषा पूरे राज्य से निकलकर बहुत बड़े भूभाग में बोली जाती है, इसका क्षेत्र व्यापक हो जाता है, इसका साहित्य समृद्ध हो जाता है। राजनीतिक, सांस्कृतिक और साहित्यिक दृष्टि से जब कोई भाषा और भी, जब कोई विभाषा और भी व्यापक रूप ग्रहण कर लेती है, तब वह भाषा बन जाती है और प्रायः इसे संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल कर लिया जाता है। जैसे कि अभी छत्तीसगढ़ी है, एक विभाषा है, या फिर भोजपुरी है, एक विभाषा है। बहुत लंबे समय से लोगों की मांग चल रही है कि इसे भी भारत के संविधान में जो आठवीं अनुसूची में जो बाईस भारतीय भाषाएं हैं, उनमें भोजपुरी और छत्तीसगढ़ी को भी शामिल कर लिया जाए। तो संविधान की आठवीं अनुसूची में हमारी बाईस भारतीय भाषाएं हैं। तो आप समझ गए होंगे बोली और विभाषा और भाषा में क्या अंतर है। बोली से ज़्यादा समृद्ध रूप होता है विभाषा का, और विभाषा से भी ज़्यादा समृद्ध रूप होता है भाषा का। तो चलिए हम विभाषा, जिसे dialect कहते हैं, जिसका हम आज अध्ययन करने वाले हैं, उसका अध्ययन कर लेते हैं, इसकी विशेषताओं को देखते हैं। विभाषा को अंग्रेजी में dialect कहा जाता है। विभाषा का क्षेत्र बोली की अपेक्षा विस्तृत होता है। जैसे छत्तीसगढ़ नाम का एक राज्य है हमारा, छत्तीसगढ़ राज्य में जो बस्तर संभाग है, वहाँ के कुछ हिस्सों में हल्बी बोली जाती है, तो उसे बोली का दर्जा प्राप्त है। लेकिन ये जो छत्तीसगढ़ी है, पूरे प्रांत में, पूरे छत्तीसगढ़ राज्य में बोली जाती है, इसलिए जो छत्तीसगढ़ी का जो ये एक विभाषा है और इसका जो क्षेत्र है पूरे छत्तीसगढ़ राज्य में व्याप्त है, इसलिए यह एक विभाषा है। और हल्बी एक बोली है, तो विभाषा का क्षेत्र बोली की अपेक्षा विस्तृत होता है। यह पहली विशेषता हो गई। दूसरी बात, यह एक प्रांत या उपप्रांत में प्रचलित होती है। जब विभाषा होती है या तो पूरे प्रांत में, पूरे राज्य में प्रचलित होती है या उसके छोटे से भूभाग में प्रचलित होती है उपप्रांत में, लेकिन इसके बावजूद भी इसका एक लिपि होता है, इसकी एक लिपि होती है, इसका एक व्याकरण होता है, ठीक है ना, इसका एक साहित्य होता है, इसमें साहित्यिक रचनाएं भी प्राप्त होती है। विभाषा की खास बात क्या है, इसमें साहित्यिक रचनाएं भी प्राप्त होती है, जबकि बोली में यह आवश्यक नहीं है। इसके बाद हिंदी की कई विभाषाएं प्रचलित है। हिंदी की विभाषाएं कौन कौन सी है? खड़ी बोली है, ब्रज भाषा है, अवधी है, भोजपुरी है। इसमें आप छत्तीसगढ़ी को भी शामिल कर सकते हैं, जिसका मैंने उदाहरण लिया हुआ है। लेकिन बाद में आपने देखा कि खड़ी बोली ने अपने आप को इतना समृद्ध कर लिया कि वह हिंदी बन गई, जो आज हमारे भारत की राजभाषा है। तो हिंदी की कई भी भाषाएं प्रचलित हैं, जैसे खड़ी बोली है, ब्रज भाषा है, अवधी है, भोजपुरी है। इसको आप क्रमशः समझते जाइए, कोई बहुत कठिन टॉपिक नहीं है, लेकिन प्रायः इसका कंटेंट कहीं पर ढंग से उपलब्ध नहीं हो पाता है। अब देखिए, विभिन्न बोलियां समय के साथ साथ राजनीतिक, सांस्कृतिक आदि के आधार पर अपना प्रयोग क्षेत्र बढ़ा लेती हैं और साहित्य रचना आदि के द्वारा वे अपना स्थान बोली से उच्च करते हुए विभाषा के रूप में प्रचलित होने लगती है, ठीक है ना। मतलब जो बोली है, जब समय के साथ बोली का राजनीतिक स्तर बढ़ जाता है, सांस्कृतिक स्तर बढ़ जाता है और उसमें साहित्य की रचना होने लगती है, उसका अपना व्याकरण होता है, अपनी एक लिपि होती है, तो धीरे धीरे कोई बोली क्या है, विभाषा का दर्जा प्राप्त कर लेती है और विभाषा बन जाती है, विभाषा के रूप में प्रचलित होने लगती है। मतलब बोली ही बाद में क्या हो जाती है, अपनी क्षमता को बढ़ाकर, अपने आप को समृद्ध करके विभाषा का स्तर हासिल कर लेती है। और बाद में क्या होता है, मतलब जैसे हिंदी का विकास कैसे हुआ है, हिंदी भाषा कहाँ से आई है, जैसे संस्कृत से पाली, पाली से प्राकृत, प्राकृत से अपभ्रंश, अपभ्रंश हिंदी, है ना, संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश। तो इस तरह हमको हिंदी भाषा प्राप्त होती है पश्चिमी हिंदी से, मतलब अपभ्रंश से हमको हिंदी प्राप्त होती है। वैसे ही बोली से विभाषा बनती है, विभाषा बाद में भाषा बन जाती है। जैसे हिंदी का विकास हुआ है संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश और हिंदी। तो बाद में इसी आधार पर राजनीतिक, सांस्कृतिक या साहित्यिक गौरव के कारण वे आगे चलकर भाषा का स्थान प्राप्त कर लेती हैं। मतलब जब विभाषाएं भी बाद में अपने आप को समृद्ध करती है और अपने आप को मजबूत करती हैं, अपना प्रचलन बढ़ाती है, तो राजनीतिक, सांस्कृतिक और साहित्यिक गौरव के कारण बाद में यही विभाषाएं बाद में क्या है, भाषा का स्थान प्राप्त कर लेती है। मतलब बोली समृद्ध होकर विभाषा बन जाती है और विभाषा समृद्ध बन होकर भाषा बन जाती है। बहुत ही आसान है। जैसे कि हम खड़ी बोली को देखते हैं, जैसे खड़ी बोली मेरठ, बिजनौर आदि की विभाषा होते हुए भी बाद में राष्ट्रीय स्तर पर स्वीकृत हो गई और जनमानस में यह राष्ट्रभाषा के रूप में सर्वस्वीकृत हुई। तो वास्तव में जब हम हिंदी बोलते हैं तो वह खड़ी बोली हिंदी है जो मेरठ और बिजनौर और सहारनपुर इत्यादि के आसपास के क्षेत्र में बोली जाती है। तो यही पहले खड़ी बोली इसका नाम था, लेकिन बाद में इसने एक भाषा का दर्जा प्राप्त कर लिया और जनमानस में, भारतीय जनता में यह राष्ट्रभाषा के रूप में स्वीकृत है और भारत के संविधान में इसे राजभाषा का दर्जा प्राप्त है। यह राजभाषा का दर्जा प्राप्त है भारत के संविधान में, राष्ट्रभाषा का दर्जा प्राप्त नहीं है, ये ध्यान में रखिए। मतलब संविधान की आठवीं अनुसूची में जितनी भी बाईस भाषाएं हैं, भारतीय भाषाएं हैं, वे हमारे लिए राष्ट्रभाषाएं हैं। लेकिन जो हिंदी को है राजभाषा का, अर्थात केंद्र सरकार के कामकाज की भाषा, संघ की राजभाषा का गौरव प्राप्त है किसको, हिंदी को। संविधान का अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस एक में लिखा गया है कि संघ की राजभाषा हिंदी होगी और लिपि देवनागरी होगी। अंकों के रूप में भारतीय अंकों के अंतर्राष्ट्रीय रूप का प्रयोग किया जाएगा। तो भारत के संविधान के भाग सत्रह में अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस एक में यह लिखा गया है कि संघ की राजभाषा हिंदी होगी और लिपि देवनागरी होगी और अंकों के रूप में भारतीय अंकों के अंतर्राष्ट्रीय रूप का प्रयोग किया जाएगा। भारत के संविधान में आप जाकर देख सकते हैं, भाग सत्रह में अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस एक, आर्टिकल थ्री फोर्टी थ्री वन। तो इस प्रकार भारत के संविधान में हिंदी को राजभाषा का दर्जा प्राप्त है और संविधान की आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं को मान्यता दी गई है, जिसमें भोजपुरी और छत्तीसगढ़ी शामिल नहीं है, लेकिन मैथिली शामिल है। तो आठवां क्या है, अब आठवां बिंदु हम देख लेते हैं। इस प्रकार प्रचलन के आधार पर विभिन्न प्रांतीय भाषाओं ने अपने अपने प्रांतों में गौरव का स्थान प्राप्त किया है। मतलब बहुत सारी जो क्षेत्रीय भाषाएं हैं अपने अपने प्रांत में गौरव का दर्जा प्राप्त है। जैसे विभा, इन्हें हम विभाषाएं कह सकते हैं। जैसे मैंने उदाहरण के रूप में बताया छत्तीसगढ़ी, भोजपुरी इत्यादि विभाषाएं हैं और इनको अपने अपने प्रांतों में, अपने अपने राज्यों में छत्तीसगढ़ी को, भोजपुरी को बहुत ही गौरवपूर्ण स्थान प्राप्त है। भोजपुरी में भी आपको साहित्य मिल जाएगा, छत्तीसगढ़ी में भी मिल जाएगा। तो इस प्रकार इन्हें हम विभाषाएं कह सकते हैं। तो इस प्रकार आप लोगों ने इस अवधारणा को बहुत अच्छी तरह से समझ लिया होगा। और इसके बाद भी यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक लेटेस्ट वीडियोस के अप, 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 अपडेट्स आपको मिलते रहें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।